हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। और क्लास ट्वेल्थ chemistry NCERT chapter four में आज का टॉपिक है रासायनिक अभिक्रिया की दर और अभिक्रिया कैसे संपन्न होती है, इसके बारे में चर्चा करेंगे। साथ में मेन टॉपिक तो ये है कि अभिक्रिया के दर को प्रभावित करने वाले कारक, यानी कोई भी अभिक्रिया संपन्न हो रही है तो उसको कौन-कौन से कारक प्रभावित करते हैं, कब रासायनिक अभिक्रिया की दर बढ़ सकती है या कब रासायनिक अभिक्रिया की दर घट सकती है, तो इस पर हम बृहद चर्चा करेंगे। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा, थोड़ा सा लंबा भी वीडियो हो जाए लेकिन बोरिंग मत समझिएगा। आप लोग बारीकी से समझने की कोशिश करेंगे तभी आप chemistry सीख पाएंगे। और इसके पहले जो भी वीडियो हैं वो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे, ताकि आप लोग यदि देखना चाहते हैं तो प्लेलिस्ट एक बार विजिट कर लें, सारे वीडियो आप देखोगे और अच्छे से समझ में आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे रासायनिक अभिक्रिया की दर। थोड़ा सा यहाँ पर देखिएगा कि किसी भी रासायनिक अभिक्रिया, अ, की जो दर इकाई है समय अंतराल में अभिकारक अथवा उत्पाद के सांद्रण में परिवर्तन के बराबर होता है। इस शब्द से अर्थ आपको समझ में नहीं आ रहा होगा। जैसे मैं एक एग्जाम्पल लेकर चलता हूं, एक अभिक्रिया लेकर चल रहे हैं, ठीक है। अभिक्रिया में क्या-क्या होता है पहले तो ये समझना जरूरी है। तो अभिक्रिया में तीन चीजें होती है। पहला प्यारे भाइयों अभिकारक। अभिकारक का मतलब क्या होता है, जो रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेते हैं वो अभिकारक है। और क्रिया के फलस्वरूप क्या बनता है, उत्पाद, है ना, या इसे हम बोलते हैं क्रियाफल। क्या, क्रियाफल। इस, इसका दूसरा नाम क्या है, क्रियाकारक। तो ऐसे पदार्थ जो रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेते हैं वो कहलाते हैं क्रियाकारक या अभिकारक। और रासायनिक अभिक्रिया के फलस्वरूप जो भी पदार्थ प्राप्त होता है उसे कहते हैं उत्पाद। अब ये जिसके प्रेजेंस में क्रिया होता है उसे कहते हैं उत्प्रेरक। उत्प्रेरक क्या होता है कि रासायनिक अभिक्रिया की दर को घटा या बढ़ा देता है, लेकिन स्वयं क्या रहता है, अपरिवर्तित रहता है। जैसे आप एक स्टूडेंट लाइफ में हैं, यानी पढ़ाई कर रहे हैं, तो टीचर का काम क्या है, आपके दर को घटाना या बढ़ाना। टीचर चाहे तो आप अच्छे तरीके से पढ़ सकते हो, या कि टीचर चाहे गलत पढ़ा दे तो आप वहीं पर गलत हो जाओगे। सिंपल है। तो अभिक्रिया की दर को घटाना या बढ़ाना उत्प्रेरक का काम होता है, जबकि स्वयं अपरिवर्तित रहता है। जिस प्रकार से आप एक नॉर्मल, अ, स्टूडेंट से एक्सीलेंट स्टूडेंट बन सकते हैं, आप एक नाइन्थ क्लास से इलेवेंथ ट्वेल्थ के बाद आप एक आईएएस ऑफिसर तक बन सकते हैं। तो टीचर क्या करेगा, केवल आपको समझा सकता है, आपको बता सकता है, रास्ते बताता है, लेकिन मंजिलें तो आपको पार, अ, प्राप्त करनी होती है। तो टीचर अपने ही जगह पर रहता है, उसमें कोई बदलाव नहीं होता। उसी प्रकार से किसी भी रासायनिक अभिक्रिया में प्यारे भाइयों उत्प्रेरक का काम है कि रासायनिक अभिक्रिया की दर को या तो घटा देना या तो बढ़ा देना, लेकिन स्वयं क्या होता है, अपरिवर्तित रहता है, ठीक है ना। तो इसमें दो चीज होता है, एक अभिकारक है ना और उत्पाद। अभिकारक का मतलब जो भाग ले रहा है, उत्पाद मतलब जो बन रहा है। अब जैसे हम मानकर चलते हैं ये आपके पास पदार्थ था जो कि क्रिया के फलस्वरूप बी में कन्वर्ट हो रहा है, यानी ये क्या है आपका अभिकारक है। क्या है, अभिकारक है।
ठीक है, और बी क्या है, उत्पाद है। तो जो अभिक्रिया की जो दर है वो अभिकारक और उत्पाद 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 पर डिपेंड करती है। अब इसको आप कैसे कहोगे? क्योंकि गुलबर्ग एवं बागे नामक एक वैज्ञानिक थे जिन्होंने बताया था किसी भी रासायनिक अभिक्रिया की दर अभिकारक के सांद्रण के समानुपाती होता है। मतलब सांद्रता जितना अधिक होगा उसके जो अभिक्रिया के दर है उतनी ही अधिक होगी। इसको हम बाद में चर्चा करेंगे, लेकिन मुख्य रूप से यहाँ पर अभी अभिकारक और उत्पाद पे हम चर्चा कर रहे हैं। तो अभिकारक जो रासायनिक अभिक्रिया में है ना भाग ले रहा है और उत्पाद जो रासायनिक अभिक्रिया के फलस्वरूप प्राप्त हो रहा है। अब यहाँ पर दो चीज आपको नोट डाउन करना है। जैसे कोई भी पदार्थ है जब परिवर्तित होता है तो जो प्रारंभ में भाग लेता है उसमें कमी आती है और उत्पाद में हमेशा वृद्धि होती है। तो नोट डाउन हमेशा करना है अभिक्रिया में प्यारे भाइयों, किसी भी रासायनिक अभिक्रिया में जो अभिकारक है, अभिकारक में हमेशा कमी आता है, अभिकारक में हमेशा क्या होगा, कमी। और यदि हम कह दें उत्पाद की बात करें तो उत्पाद में वृद्धि होगा, उत्पाद में वृद्धि होगा। जैसे आपने शाम को दूध में नींबू का रस डाल दिया तो धीरे धीरे दूध में कमी आएगा और प्यारे भाइयों वो दूध जो है दही में बदल जाएगा। दूध में क्या होगा, दूध जो है दही में बदल जाएगा। तो दूध में धीरे धीरे कमी होगी और दही में धीरे धीरे वृद्धि होगी, क्योंकि उसमें एक रासायनिक अभिक्रिया संपन्न हो रहा है। तो जो समय के साथ उसमें परिवर्तन हो रहा है उसी को कहते हैं अभिक्रिया की दर। समय के साथ उस रासायनिक अभिक्रिया में जो परिवर्तन हो रहा है उस, उसी को कहते हैं अभिक्रिया की दर। तो अभिक्रिया की दर में दो चीजें हो सकती है, या तो प्यारे भाइयों अभिकारक पे हम डिनोट कर सकते हैं या तो उत्पाद पर डिनोट कर सकते हैं। तो जब अभिकारक की बात करेंगे तो प्यारे भाइयों अभिकारक के सांद्रण में कमी आएगी, सिंपल है। और यदि उत्पाद की बात करें तो उत्पाद के सांद्रण में क्या होगी, वृद्धि होगी। तो पहले जैसे मान के चलते हैं हंड्रेड परसेंट अभिकारक है तो उत्पाद क्या होगा, जीरो परसेंट होगा। जैसे जैसे अभिकारक में कमी आएगी वैसे वैसे उत्पाद में वृद्धि होगी। इसीलिए हम अभिकारक को हमेशा प्यारे भाइयों माइनस से दर्शाते हैं कि अभिक्रिया की दर को जब हम अभिकारक से डिनोट करेंगे, रिप्रेजेंट करेंगे अभिकारक से, तो उसे हम माइनस से प्रदर्शित करते हैं। और जब हम उत्पाद में आ, देखते हैं प्यारे भाइयों, यानी उत्पाद में जो वृद्धि होती है उसके लिए हम प्लस चिन्ह से प्रदर्शित करते हैं, है ना, धनात्मक चिन्ह से प्रदर्शित करते हैं। तो जो अभिक्रिया की दर हो गई, समय के साथ अभिकारक या उत्पाद में कितना सांद्रण परिवर्तन हो रहा है वही उसकी अभिक्रिया की दर कहलाती है। सिंपल है, परिभाषा तो समझ गया कि किसी भी रासायनिक अभिक्रिया की जो दर है इकाई समय अंतराल में अभिकारक अथवा उत्पाद के सांद्रण में परिवर्तन के बराबर होता है। मतलब सांद्रता में कितना परिवर्तन हो रहा है, कुल मिलाकर मात्रा कितना बदल रहा है। हमारे पास 10 ग्राम मान लीजिए कोई भी पदार्थ था, उसको हम बदल रहे हैं तो धीरे धीरे करके वो क्रम से कम आ, कम होना शुरू होगा, फिर 9 ग्राम बचेगा, फिर 8 ग्राम, लेकिन उससे उत्पाद जो बन रहा है उसमें वृद्धि होती जाएगी। सिंपल है, जैसे मैंने कहा सौ रुपए था, आपने प्यारे भाइयों पहले सौ रुपए लेकर गया किसी मार्केट पर, तो आपके पास पूरा का पूरा पैसा है, लेकिन उसी से आप एक रुपए खर्च कर दिए तो आपका जो उत्पाद बना वो एक रुपए, लेकिन अभिकारक जितना आपने लेकर गया था उसमें कमी आ गई तो आपके पास निन्यानवे। इसी प्रकार एक और खर्चा किए फिर अंठानवे बचेगा। इसी प्रकार एक एक रुपए करके खर्चा करते जाओगे, एक समय ऐसी स्थिति आएगी कि आपके पास एक भी रुपए नहीं है, मतलब जीरो रुपए है, यानी संपूर्ण रूप से आपने खर्च कर दिया। इसका मतलब ये हो गया कि प्यारे भाइयों अभिकारक जो है पूर्ण रूप से उत्पाद में बदल चुका है, मतलब आप पूरे पैसा खर्च कर दिए, यानी पूर्ण रूप से किसमें बदल गया, तो उत्पाद में बदल गया। सिंपल है। और जैसे जैसे अभिकारक उत्पाद में बदलता है, जैसे जैसे आप अपने पैसे को खर्च कर रहे हो तो आपके पैसों में क्या आएगी, कमी आएगी। लेकिन जहां खर्च हो रहा है, जिसके पास पैसे जा रहे हैं, उसके पैसे में वृद्धि होगी। तो आप ऋणी होते जा रहे हो, आपके में अंदर कमी आता जा रहा है, पैसों की कमी हो रही है, और इसके लेकिन जिसके पास जा रहा है उसके पास वृद्धि हो रही है। सिंपल है। तो अभिकारक के सांद्रण में हमेशा कमी होता है और जो अभिक्रिया के दर के साथ जो उत्पाद का सांद्रण होता है वो हमेशा बढ़ता है। ठीक है, चीजें क्लियर हो गई। तो समय अंतराल यानी समय के साथ अभिकारक या उत्पाद के सांद्रण में जो परिवर्तन होता है वो अभिक्रिया की दर को बताता है। अभिक्रिया की दर को हम दो प्रकार से प्रदर्शित कर सकते हैं, या तो अभिकारक के सांद्रण में कमी से या तो उत्पाद के सांद्रण में वृद्धि से। सिंपल है। तो स्टूडेंट मैंने दो पदार्थ लेकर चला, ए अभिकारक था और ये किसमें बदल रहा है, बी में। तब अभिक्रिया की जो दर है समय के साथ, किसके साथ, समय के साथ अभिकारक के सांद्रण में कमी, और कमी के कारण यहाँ पर माइनस लगा लगाया गया D A upon D T, ठीक है ना, D A upon D T. फिर प्यारे भाइयों दूसरा हम बताएं कि एक उत्पाद के कंडीशन में आप रिप्रेजेंट कर सकते हो अभिक्रिया की दर को, रेट ऑफ रिएक्शन, ठीक है। उत्पाद के सांद्रण में वृद्धि तो प्लस डी भी कर दिया, समय अंतराल डी टी कर दिया, यानी डी टी समय में डी भी उत्पाद की क्या हो रही है, वृद्धि हो रही है। तो समय के साथ उत्पाद में होने वाली वृद्धि भी अभिक्रिया का दर या अभिक्रिया का वेग कहलाएगा। और स्टूडेंट या तो हम कह सकते हैं अभिकारक के सांद्रण में कमी, आखिर के तो अभिक्रिया हो ही रहा है कि नहीं हो रहा है, बिल्कुल हो रहा है, चाहे अभिकारक में कमी आए चाहे उत्पाद में वृद्धि हो, लेकिन अभिक्रिया तो संपन्न हो रहा है। तो अभिक्रिया किस रेट से हो रहा है, तो या तो प्यारे भाइयों हम अभिकारक के सांद्रण में कमी से दर्शा दें या तो उत्पाद के सांद्रण में वृद्धि से, दोनों तो चीज एक ही है। अच्छा, अब इसका जो इकाई है वो कैसे निकालते हैं, तो इकाई का निकालने का तरीका ये है प्यारे भाइयों, जैसे आपने देखा कि जो दर है वो किस किस पर डिपेंड कर रहा है, सांद्रण, सांद्रण में परिवर्तन किसके साथ, समय के साथ, समय के साथ, ठीक है ना। अब सांद्रता क्या है, एकांक आयतन में उपस्थित पदार्थ की मात्रा, तो पदार्थ की मात्रा क्या होती है, मोल, और प्यारे भाइयों आयतन का लीटर, मोल प्रति लीटर, और समय का सेकंड, समय का सेकंड, तो इसका जो मात्रक हो जाएगा मोल लीटर ऊपर जाएगा तो इनवर्स में हो जाएगा मोल लीटर इनवर्स, समय भी ऊपर जाएगा स्टूडेंट तो समय इनवर्स हो जाएगा, यानी second इनवर्स।
Mole litre inverse second inverse इसका इकाई हो गया। किसका इकाई हो गया? तो प्यारे भाइयों अभिक्रिया की दर का, या कि मोल प्रति लीटर प्रति सेकेंड, मोल प्रति लीटर प्रति सेकेंड। ओके, तो ये आपका हो गया। आप सिंपल तरीके से लिखेंगे इसकी इकाई, यहां पर मैं लिख दे रहा हूं मोल, फिर आपका लीटर इनवर्स और सेकेंड इनवर्स, क्या सेकेंड इनवर्स। ओके, तो ये आपको इकाई लिख देना है। तो कुछ चीजें पे यहाँ पे आपको समझ में आया होगा कि स्टूडेंट जो आपका अभिक्रिया का दर है वो अभिकारक और उत्पाद के सांद्रण पर डिपेंड करता है। देखो बेसिक चीज है यार, समय तो लगेगा तभी तो आप समझ पाओगे कुछ चीजें, और बृहद जो एग्जाम्पल है बताना इसलिए जरूरी है ताकि आपके माइंड में ये फीड हो जाना चाहिए कि वास्तव में अभिक्रिया है क्या, ठीक है ना। अब चलते हैं प्यारे भाइयों प्रभावित करने वाले कारक पर। चार से पांच प्रभावित करने वाले यहां पर कारक हम पढ़ेंगे ताकि आप लोगों को दिक्कत ना हो सके, ठीक है ना। तो जैसे अभिकारकों का सांद्रण कितना है, है ना, ताप का प्रभाव क्या होगा, दाब का प्रभाव क्या होगा, उत्प्रेरक का प्रभाव क्या होगा और विकिरण का प्रभाव क्या होगा। तो सबसे पहला फैक्ट आपको मैं बता दूं कि किसी भी अभिक्रिया में उनके अणुओं या परमाणुओं की भी जितना ज्यादा टक्कर होगा, जितना ज्यादा टक्कर होगा, जितना ज्यादा गति कर सकेंगे, उतना ही वो अभिक्रिया संपन्न होगा। अभिक्रिया की जो दर है उतनी ही अधिक होगी। जितना प्रभावी टक्कर होगा, जितने अणु एक दूसरे से टकराएंगे, उतनी ही तीव्रता के साथ उनमें रासायनिक अभिक्रियाएं होगी। कुछ चीजें समझ रहे हैं मैं क्या कह रहा हूं? किसी भी रासायनिक अभिक्रिया में स्टूडेंट जो अभिक्रिया की दर है मुख्य रूप से टक्कर पर डिपेंड करती है कि जो अभिकारक आपस में संयोग कर रहे हैं, जो अभिकारक रासायनिक अभिक्रिया में भाग ले रहे हैं, उनके अणुओं के बीच, उनके परमाणुओं के बीच कितना प्रभावी टक्कर है, आपस में कितना टक्कर कर रहे हैं, तभी तो एक दूसरे के पास आएंगे, टक्कर करेंगे और एक नए पदार्थ का निर्माण करेंगे। तो ये किन किन चीजों पर डिपेंड करेगा? अभिकारकों के सांद्रण पर, ताप के प्रभाव पर, विकिरण का क्या प्रभाव पड़ेगा, दाब का क्या प्रभाव पड़ेगा, उत्प्रेरक का क्या प्रभाव पड़ेगा। तो पहला है अभिकारक का सांद्रण। अभिकारक का सांद्रण मतलब जो रासायनिक अभिक्रिया में भाग ले रहे हैं उसमें कितना ज्यादा विलेय पदार्थ उपस्थित है, यानी पदार्थ की मात्रा कितनी अधिक है। सांद्रण का मतलब यदि अधिक सांद्रण है यानी विलेय की मात्रा अधिक है, और यदि कम सांद्रण है यानी उसमें विलेय पद-, विलेय पदार्थ की मात्रा कम है, मतलब अणुओं की संख्या कम है। तो सांद्रता यदि बढ़ा दें किसी भी अभिकारक के तो उसमें अणुओं, आयनों या परमाणुओं की संख्या बढ़ जा-, बढ़ जाएगी, उसमें कणों की संख्या बढ़ जाएगी, और जिसमें कण अधिक होंगे तो टक्कर अधिक होगा, और टक्कर अधिक होने के कारण दर भी क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। सिंपल है, और हमने बता ही दिया शुरू में ही आपको कि किसी भी रासायनिक अभिक्रिया की जो दर है मुख्य रूप से टक्कर पर डिपेंड करेगी। किसी भी अभिकारक के जो अणु परमाणु या आयन है, यानी छोटे-छोटे जो कण हैं, उनकी संख्या में कितनी टक्कर हो रही है, वो टक्कर की संख्या ही रिप्रेजेंट करेगा किसको, रासायनिक अभिक्रिया की दर को। तो देखते हैं यहाँ पर अभिकारकों की सांद्रता अभिक्रिया की दर को प्रभावित करती है। अभिकारक की सांद्रता बढ़ाने से निश्चित आयतन में कणों की संख्या बढ़ जाती है या वृद्धि हो जाती है, जिससे अणुओं के प्रभावी टक्करों का दर बढ़ जाता है और अभिक्रिया की दर भी उच्च हो जाती है। सांद्रता बढ़ाने से मोल यानी पदार्थ के कणों की संख्या में वृद्धि होगी और जितना ज्यादा कण होंगे प्यारे भाई उतना ही टक्कर होगा। जैसे आप एक मेले पे जा रहे हो और उस मेले में दस हजार व्यक्ति, तब प्यारे भाइयों आप ज्यादा एक दूसरे से टकराएँगे। और यदि उसी मेले में हम दूसरे दिन गए और एक से दो हजार व्यक्ति हैं, तब तो आप दूर दूर जाकर के गति करोगे, आराम से चलोगे, टक्कर कम होगा। उसी प्रकार से यदि अभिकारक की सांद्रण बढ़ा दी जाए, यानी एकांक आयतन में विलेय पदार्थ की मात्रा यानी पदार्थ की मात्रा बढ़ जाए, कणों की संख्या बढ़ जाए, तो टक्कर बढ़ जाएगा और टक्कर बढ़ने के कारण अपक्रिया की दर भी बढ़ जाती है। ओके, चलिए नेक्स्ट है आपका ताप का प्रभाव, यानी किसी पदार्थ को हम गर्म कर दें तब क्या होगा, थोड़ा समझेंगे कि सामान्यतः अभिक्रिया की दर ताप बढ़ाने पर क्या होती है, बढ़ती है, क्योंकि ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया में ताप बढ़ाने से अभिक्रिया की दर कम हो जाती है, जबकि ऊष्माशोषी अभिक्रिया में ताप बढ़ाने पर अभिक्रिया की दर बढ़ती है। अभिक्रिया के ताप को प्रति 10 डिग्री सेल्सियस बढ़ाने पर अभिक्रिया की दर दुगनी हो जाती है। अब कुल मिलाकर के ताप का प्रभाव अभी समझ में नहीं आया होगा, आप समझिएगा। जैसे किसी पदार्थ को थोड़ा सा ताप दे दें, आप यदि स्लीपर नहीं पहने हैं और धूप में गर्मी के दिन में एक रोड पर चल रहे हैं जो कंक्रीट का रोड है, तो फिर प्यारे भाइयों आप इतना तेजी से गमन करेंगे, मतलब इतना तेजी से गति करेंगे कि जहाँ भी जाना होगा फास्ट पहुंचेंगे। क्यों? क्योंकि नीचे से हीट आ रहा है, यानी ऊष्मा मिल रही है, है ना। तो आप क्या समझे, किसी पदार्थ को गर्म करेंगे तो क्या वो शांत बैठेगा? नहीं, वो तेजी से गति करेगा। ताप देने से क्या होगा, जो उसके अणु हैं, कण हैं, परमाणु हैं, उनमें गतिशीलता आएगी, उनके गतिज ऊर्जा में वृद्धि हो जाएगी और गतिज ऊर्जा में वृद्धि होने से टक्कर की संख्या क्या होगी, बढ़ेगी। समझ रहे? इसलिए प्यारे भाइयों ताप बढ़ाने से अपक्रिया की दर बढ़ जाती है। फिर से मैं कह रहा हूँ कि यदि प्यारे भाइयों आपको धूप में बैठा दिया जाए तो क्या आप बैठोगे? बिल्कुल नहीं, तेजी गति से वहाँ से उठ करके चले जाओगे।
जमीन पर आपको बिना स्लीपर का चला दिया जाए और जमीन अच्छा गर्म हो, यानी तापमान का प्रभाव हो, तो आप तेजी से चलेंगे। उसी प्रकार से जब अभिक्रिया में हम अभिकारक को ताप दे दें तो अणु जो होते हैं एनर्जी ग्रहण करके गतिशील हो जाते हैं। अणु जो है एनर्जी लेकर के गतिशील हो जाते हैं, गति करने लग जाते हैं। और वही जो गतिशीलता है प्यारे भाइयों, अभिक्रिया की दर में टक्करों को बढ़ाता है और टक्कर बढ़ जाने से अभिक्रिया की दर बढ़ जाती है। कुल मिलाकर के ताप के प्रभाव से, यानी ताप बढ़ाने पर अभिक्रिया की दर बढ़ती है। अगला है विकिरण का प्रभाव, और विकिरण में ही मिलता है ऊष्मा, ठीक है ना। विकिरण क्या है? विकिरण क्या है प्यारे भाइयों? तो विकिरण एक प्रकार से ऊर्जा का ही रूप है। छोटे छोटे कण बंडल के रूप में पाए जाते हैं। जैसे सूर्य से आने वाली किरणों की बात की जाए प्यारे भाइयों, तो जो सूर्य से आने वाली किरण है वो कण और तरंग दोनों प्रकृति की होती है। इसमें छोटे छोटे कण पैकेट या बंडल के रूप में पाए जाते हैं, जिसे क्वांटा कहते हैं। और इसके साथ जब ऊर्जा संलग्न होती है उसे फोटान कहते हैं। तो जो सूर्य से आने वाली विकिरण होती है उसका भी काम क्या है, वो एनर्जी लेवल को लेकर आती है और किसी अभिकारक को जब देगी ना, तो अभिकारक जो है एनर्जी लेकर के, ऊर्जा लेकर के गतिशील हो जाएगा, और गतिशील होगा तो गतिज ऊर्जा में उसकी वृद्धि होगी। और प्यारे भाइयों टक्कर बढ़ेंगे तो अभिक्रिया की दर बढ़ जाएगी। तो विकिरण के प्रभाव से अभिक्रिया के दर में वृद्धि हो जाती है, क्योंकि विकिरण में उपस्थित फोटान अपनी समस्त ऊर्जा अणुओं के उत्तेजित करने के लिए दे देते हैं, जिससे अभिक्रिया की दर बढ़ जाती है। सिंपल बताया गया, विकिरण अपने साथ क्या लेकर आता है? ऊर्जा। वो किसको देगा? अभिकारक के परमाणुओं को देगा, अभिकारक के अणुओं को देगा, अभिकारक के कणों को देगा, जिसके उनके कणों में भी क्या हो जाएगी? गतिशीलता हो जाएगी, और गतिशीलता होगी टक्कर बढ़ेंगी, और टक्कर बढ़े बढ़ने के कारण अभिक्रिया की दर बढ़ जाएगी। दाब का क्या प्रभाव होगा? दाब बढ़ा दें, दाब बढ़ाने से अणु पास पास आएंगे, दाब बढ़ाने से अणु पास पास आएंगे। आपने एलपीजी सिलेंडर देखा होगा, क्या उसमें लिक्विड भरा होता है? नहीं, उसमें भरा होता है गैस। लेकिन प्यारे भाइयों उस सिलेंडर को आप थोड़ा सा हिला कर देखना, ऐसा लगेगा कि उसके अंदर लिक्विड भरा हुआ है। क्यों? क्योंकि उसका दाब इतना अधिक होता है कि उसके अणु इतना पास पास हो जाते हैं कि संघनित होकर लिक्विड फॉर्म में बदल जाते हैं, यानी उनके अणु अत्यंत पास पास आ गए। तो जब हम किसी पदार्थ पर दाब लगाते हैं तो उसके अणु पास पास आते हैं। और आपको पहला सिद्धांत बताया, अणु जितना पास आएंगे टक्कर उतना अधिक होगा, टक्कर होने से अभिक्रिया की दर बढ़ जाएगी।
चीजें क्लियर है ना कि दाब बढ़ाएंगे तो क्या होगा। जब भी हम किसी भी गैसीय अवस्था में, मतलब अभिकारक गैसीय अवस्था में हो, जैसे मैंने एलपीजी की बात की, आ, उस पर गैस होना चाहिए, लेकिन लिक्विड जैसा फॉर्म आपको दिखाई देता है, या मतलब आप आभास करते हैं, क्योंकि उसके आ, जो अणु अत्यंत पास पास होते हैं, दाब अत्यधिक होता है, इस कारण से प्यारे भाइयों वो लिक्विड फॉर्म में समझ में आता है। तो दाब बढ़ा देने से जो अणु हैं पास पास आ, पास पास आते हैं और उनके टक्करों की संख्या बढ़ती है, जिससे प्यारे भाइयों अपक्रिया की दर बढ़ जाती है। और लास्ट है आपका उत्प्रेरक। तो उत्प्रेरक तो पता है प्यारे भाइयों दोनों, दोनों प्रकार का होता है, अभिक्रिया की दर को घटा भी सकता है और अभिक्रिया की दर को बढ़ा भी सकता है। तो जो बढ़ा देता है, है ना, और जो घटा देता है, घटाने का कारण क्या होता है, जो धनी होता है वो बढ़ाएगा और जो ऋणी होता है वो घटा देगा। तो जो बढ़ाएगा उसे धनात्मक उत्प्रेरक और जो घटाएगा उसे ऋणात्मक उत्प्रेरक कहते हैं। स्टार्टिंग में नहीं आप, हमने आपको बताया कि रासायनिक अभिक्रिया में प्यारे भाइयों जो उत्प्रेरक होता है केवल उत्प्रेरित करता है, प्रेरित करता है कि चल भैया रासायनिक अभिक्रिया संपन्न करा, लेकिन स्वयं बदलेगा नहीं, वो स्वयं अपरिवर्तित रहेगा, स्थायी रहेगा, उसमें कोई बदलाव नहीं होगी। तो रासायनिक अभिक्रिया में जो उत्प्रेरक का रोल होता है केवल अभिक्रिया की दर को घटाता है या बढ़ाता है। तो दो प्रकार से उत्प्रेरक, एक तो धनात्मक जो रासायनिक अभिक्रिया की दर को क्या करेंगे, बढ़ाएंगे, और एक तो ऋणात्मक जो रासायनिक अभिक्रिया की दर को घटा देते हैं। तो स्क्रीनशॉट ले लिया करो, बेहतर आप तैयारी करो। और प्यारे भाइयों यदि आपको इसका हैंड रिटन नोट्स लेना है तो कांटेक्ट कर सकते हैं आप। कौन सा नंबर, तो मैं आपको बता देता हूँ, nine six eight five two nine nine one four nine मेरा पर्सनल नंबर है। हंड्रेड रुपये में हैंड रिटन बेहतर नोट्स आपको मिलेगा। और यदि आप अभी तक नोट्स नहीं लिए हैं तो ले सकते हैं, ये आपका एक छोटा सा सहयोग होता है हमारे लिए। आप लोग भी सहयोग करेंगे तो हम भी आगे आपके लिए बेहतर से बेहतर काम कर पाएंगे। तो वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।